तो बीजेपी जो है वो काला दिवस आज के दिन मना रही है उनका कहना कि आज जी के दिन इमर्जनसी लगाई थी तीन खास मेमान हमारे साथ इस्टूडियो में इस पर बाच्चीत करने के लिए मौजूद है हमारे साथ सेके मिश्राजी है राजबितिक विश्लेशक आप सभी का भब स्वागत है एक तरफ कॉंग्रेस कहती है कि मौजूदा सरकार ने आघोशित जो है इमर्जनसी लगा मैंने सवाल पूछा था कि दोनों इमर्जनसी का जिक्र जो हो रहा है कॉंग्रेस कह रही है कि मौजूदा वक्त में आघोशित अमर्जनसी और बीजेपी जो है वो काला दिवसाज मना रही है वो कह रही है कि जो 40 साल पहले हुआ उस दाक को कॉंग्रेस धो नहीं सकती है ज आप जरा पॉलिटिक से दोनों पार्टियों से इतर हो के सोची है मैं बोलना यह चाहता हूं कि 40 साल पहले जो घटना हुई थी अच्छी थी बुरी थी चलिए उसको भूल जाईए बीजेपी को मेंडेट इस चीज के लिए नहीं मिला है कि आप क्योवल इतिहास की बाते कर रहा है मैं बीजेपी से एक सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर इतिहास में देखा जाए जून के महीने में इतनी घटनाए हुई है क्यों 25 जून को ही सेलेक्ट किया कि अबल पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए सेलेक्ट किया विकास पे बात नहीं मेक इन इंडिया पे 200 साल 200 साल 200 साल 200 साल 200 जून के महीने में बावर मना था क्यों नहीं बीजेपी उसको जो है इस तरीके से पूरे देश में मना रही है पीम से लेके बीम तक प्राइम निस्टर से लेके बूट मैनेजर तक इतनी बड़ी मैन पावर हपते 10 दिन के लिए पूरे देश में यही मनाने में जूटी क्यों नहीं प्राइम निस्टर मोगत है और जो इतने बूट मैनेजर है डिस्तिक लेविल के उन्होंने अपने हाँ एक्टिविटी नहीं कि जून के महीने में ही हमारी रानी लक्षमी भाई को भीर्गती प्राप्त हुई थी क्यों बीजेपी के किसी भी मेंबर ने उनके बारे में एक शब्द नहीं बोला मैं आपको डेट बताता हूं 17 जून 1858 को रारी नक्षी में प्राइज सहीद हुई थी 18 जून 1946 को गोवा लिवरेशन मूव्मेंट हुआ था the first सत्यागरा मूव्मेंट जिसमें कि गोवा को आजात किया 1956 में the Hindu Succession Act of the Parliament of India पास हुआ था उस 10 जून 1924 को the Indian Citizenship Act पास हुआ था जून 28 1975 को India imposes the toughest press censorship वही इमर्जनसी के टाइम में तुक्या 27 जून को भी BJP वाले पूरे देश को इसके अगेंस जो है वो मनायेंगे और पूरे manpower को engage करके रखेंगे 30 जून 2017 को the goods and service tax जो कि एक बहुत बड़ी achievement मैं मानता हूं इसके ऊपर कुछ नहीं बोल रही है 12 जून जो है 1206 को कुतु बुद्दीन एबक इस्टिवले से स्लेफ देंस्टी लेटर तु वी नोन अज डेली साइटनेर उसने गुलाम बंस की स्थापना की थी BJP इसको क्यों नहीं धिकार दिवस के रूप में मनाती है 1757 में 23 जून को battle of plassi बहुत इंपोर्टन दे है BJP क्यों नहीं इनको याद कर रही है BJP का मकसद क्या यह हो गया है कि पूरे इतने बड़े manpower को resources को engage करके केवल और केवल कॉंग्रेस आपकी political राइसल है मैं जबाब देना जाती हुआ है इत्यास की बहुत बड़ी रिसर्ट बाबर वाने बाबर के जनुदिन को बाबर जिस दिन राजा बना था उसको सबसे बड़ा राम मंदिर का विरोधी राम मंदिर को उसने तुलवाया आप लोगों ने आज तक एक शब्द क्यों नहीं बोला मैं बोलता हूं उसका विरोध दिवस मनाई है न इमर्जंसी जाता बड़ा है कि बाबर जिस दिन अटेक करके राजा बना था मुझे दो घटना हों में बता दीजे बिजेपी की आइडियोलोजी के हिसाब से इमर्जंसी तो धाई साल दी थी वो उतनी बुरी घटना है कि बाबर ने जब अटेक करके जब वो राजा बना कौन सी जादा बुरी घटना है जवाब ले जवाब ले जवाब दीजिए अगर आपने सुना उस सारे सवाल सबसे पहले तो मैं बढ़ाई देना चाहती हूं कि बढ़ा भारी इतियास का ग्यान ले करके मैं मुझे आपके बढ़ाई की ज़रूत नहीं है इतियास का ग्यान लेकर के और रिसर्च करके हमारे पर लीडिया पर आए हैं उनको बहुत बहुत बढ़ाई है रजनी कुकरेती जी 43 साल पहले जो हुआ इमर्जंसी लागू की गई क्या उसको भी भुनाने की कोशिश की जा रही है कॉंग्रेस का कहना है कि जो काम जनता ने दिया वो काम नहीं हो पा रहा है अपने वाइदे पूरे नहीं कर पा रहा है इसलिए पिछली सरकारों के जिक्र हो रहे हैं गड़े मुर्दे उखेड़े जा रहे हैं इससे जनता को क्या फैदा होगा इस तरह से जनन दिन हर साल मनाया जाता है उसी तरह से सरादवी हर साल किया जाता है और यह के जो काला दिवस बार्दिय लोकतंत्र के इतिहास में आया था तो तब से लगातार 26 जून को बार्दिय जनता पार्टी हमेशा से इसको काले दिवस के रूप में याद करती है और तरह तरह से इसके चर्चा होती है कि जो समाज है वो और पूरा देश लोकतंत्रिक मूल्यों का आठ समोजो हमको लोकतंत्रिक सतंता मिली हुई है उसका महत्तो समझे तो कुछ बिशेश इस भार नहीं हो रहा है और कॉंग्रेस तो बिलकुल बोलेगी उनके दामन में लगा हुआ एक काला दाग है और जिस तरह से उन्होंने बिलकुल मौलिक अधिकारों का हनन कर दिया था मीडिया का मूबंद कर दिया था और जितने अत्याचार 21 महिने का जो कारेकाल रहा इमर्जेंसी का जिस तरह से लोगों के सब तरह के अधिकार बंदक बना दिये गए थे तो उनकी उसकी याद पर जब भी उसकी चर्चा होगी उनके पास जबाब नहीं होगा इसलिए वो हमेशा इस तरह का बेवार्टों करेंगे ही लेकिन क्या कॉंग्रेस कहती है अगोशित एमर्जेंसी आप ने लगा रखी है नोट बंदी जी एस्टी इन सारे फैसिलों को कहा जाता कि इमर्जेंसी की तरह आपने लागू कर दिया सविधानिक संस्थां के ओपर प्रहार आप कर रहा है क्या अगोशित एमर्जंसी जो कॉंग्रेस कहती क्या इसी का आप ये एक तरह से आप रोध बदला ये सब उसी का काठ है ये वो कहते कि पहली बार ऐसा हुआ है कि जजों ने प्रेस कॉंफरेंस की और कहा कि नियाय पालिका की जो प्रकृरिया है वो सविधानिक तरीके से या सही तरीके से का लागू कर दिया गया इन तमाम चीजों को कहते क्या घोर्षित एमर्जंसी देखे उस एमर्जंसी के दाख को धोने के लिए तरह तरह की टर्मिनलोजी यूज की जाए की कॉंग्रेस के दोरा और ये जनहित में लिए गए निर्णे एक देश की कुव्यबस्ता को जिस तरह की अव्यबस्ताई इस देश में थी और बिलकुल टैक्स का कोई सिस्टम नहीं टैक्स पियर खाली जो सेलरी पेड है वो खाली टैक्स दे रही है और जिसकी काला बजारी और जिस तरह से कांग्रेस के लिए उन पर एक बहुत बड़ा प्रहार था उनकी जो जमा की गई कालाधन है उस पर एक प्रहार आया है तो बिलबिलाए उन्होंने काम ठीक नहीं किया जनता को काम पसंद नहीं आया सरकार बदल दी आपको मौका मिल गया अब आपको काम करना चाहिए या 40 स साल या उससे पहले की सरकार की कमीयां आपको गिनना चाहिए देखे लगाताथ राजसरकारों में भारतीय जनता पार्टी जीत रही है हर तरह के चुनाओं को जीत रही है तो यह इस बात का प्रमान है कि जो भी भैसले मोधी सरकार ले रही है जन्क हिस में दिए गए निर्णे हैं। जिस वक्त का आप जिक्र करते हैं रजनी जी जिस वक्त का आप जिक्र करते हैं कि इमेजनसी लगाई थी उस वक्त भी कॉंग्रेस बड़ी मद्बूत थी कॉंग्रेस के पास बहुत जादा सीटे थी, उस वक्त ऐसा नहीं कि जिसके पास जादा सीटे हो, वो कुछ भी करें, वो सही हो, उस टाइम जो कॉंग्रेस ने किया वो ठीक नहीं था, इसलिए कॉंग्रेस के ऊपर आज भी दाग लगा है, तो कम से कम जीत ही, जीत ही एक, मैं याद दिलाना चाहूंगी कि एमर्जेंशी लगाने के पीछे का कारण आपको ध्यान होगा, वो हार की एक वज़य थी, और कोट के आदेश, जो हाई कोट का आदेश आया, मैंने पूरा पड़ा, मैं आउंगा आपके पास, पवन शर्मा जी, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा, कि जब कॉंग्रेस को लगता है, कि वो बरबादी की तरफ जा रही है, वो खत्म होने की तरफ जा रही है, तब आप एक देश में महौल बनाते हैं, कि देखिए देश बरबाद होने जा रहा है, देश खत्रे में है, और आप देश को खत्रे में डाल देत जबकि आज उनको जबाब देने का समय आया है तो ये सिरफ 43 साल पहले का आपात काल उन लोगों को याद दिला रहे हैं जो जिनको साइद ये पता भी नहीं है अगर आज उस आपात काल के बारे में बात करें तो 1978 में इंद्रा जीने एक सारवजिनिक सभा में महरास्त्रा में इस उस कारिये के लिए अपना माफी भी मांगी थी और उन्होंने कहा था कि कि वजए से उन्होंने आपात काला लागू किया हो सकता है क्शा अधिकारीं की वजए से कई जादितियां हुई हैं और उसकी उन्होंने अगर कोई सारवजिनिंग माफी मांग लेने के बाद अगर आज भी उसको उसकी तुलना की जा रहे हैं अगर आप देखें गोशित कर दें देश को आप एक सीट जहां पर हार गई थी इंद्रा जी हाई कोट ने जब फैसला सुनाया मामला सुप्रीम कोट में गया तो सिर्फ क्या एक सीट हारने की वज़य से एमर्जनसी लगा देना और फिर बाद में माफी मांग लेना नहीं ऐसी बात नहीं थी अगर आप देखेंगे उस टाइम पर जितनी स्वतंदर था आज अगर वो स्वतंदर देखें देखें विध्जारती देखें आज हर विद्विच्छ इन्द्राजी ने खुद छात्रुगावान करके उनको उप्षाया अगर आप देखेंगे इंद्राजी ने किन प्रिष्टितियों में जो आपात काल की घोचना करी थी उसमें एक हिस्सा ये भी था उन्होंने पूरी जनता को भड़का जिया था उसके आंतरिक हिस्से में जह जलती होती है दूसी तरह आप गलेती नहीं होई चलिए कंग्रेश का जो आरोब है आउंगा पमझी आउंगा पूरा बहुत वक्त है बहुत वक्त है यहाँ आँगा बहुत वक्त है और मैं उनको यास दिलाना चाहती हूं कि खाली भाती दनता पार्टी ने पूरे इतियात एक बना रहे हो आपने जन्म और श्राद को बोला जिसके आप उस दिन को डेट उने इसलेक किया इंडिया कि हिस्ति है एक मिश्राजी जवाब ले लेते हैं जवाब ले लिजिए जवाब ले लिजिए जवाब दीजिए जे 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 देखिए मिश्राजी पूर स्वतंत्रता के बाद भागती है जो जन्तंत्र है उसका बिल्कुल स्वरूप बदला है इसे पार जो गुलामी का काल रहा वो हमका सामुसब का सामुईक एक उसको सबने जहला है पूरे इत्यास में लोगतंत्रिक व्यवस्था जब 1950 में जब लोगतंत्र की स्थापना हुई उसके बाद जिस तरह कि हमने स्वतंत्रता की कल्पना करके हम हमने इस देख का पुनर निर्मान का कारे लिया था सब लोगों ने तो अचानक 1975 में उन्ही लोगतंत्रिक मूल्यों का और उन लोगतंत्रिक जो अधिकार दिये गए थ इस तरह से अपनी एक कोट के आदेश को जुटलाने के लिए और उसको न मानने के लिए और अपने पद पर बने रहने के लिए उन्होंने कोट की जो अवानना की स्रिमती गांधी ने और उसके बाद एमर्जेंसी लगा दी कि बड़ा क्योंकि छात्रों को लेकर के और पू है कि आज वो माहा गठवन्दन के नाते वही ताकती मेरा लॉजिक बड़ा सिंपल है तो इस दिन राजा बना था सब्सके बड़ा मानौ अधिकार का हनन तो हो था आपकी आइडियोलाजी पुक्रेती जी पुक्रेती जी एक मेला उसको मनाईज़ाइए उसको मनाईज़ा क्यों पुक्रेती जी क्या एक मिश्रा जी का सवाल यह कि क्या आपको जहां राजनितिक फैदा दिखाई दे रहा है आप उसको तो मना रहे हैं जहां राजनितिक फैदा दिखाई नहीं दे रहा है उस चीज़ को नहीं आप मना रहे हैं राजनितिक नुक्सान के लिए आप अब आपको समझ में आ जाएगा एक आपको जासे कम वक्त ने रही को समय सब करने पर तेकिए सी कि कर देख से चीग लेते हैं और सवत नत्तर भारत के इत्यास पर इस तरह की काली घटना और अव्वावर जैसी काली घटना से सीग नहीं लेगे आपको सेलिब्रेट करना है तो हमारे सारे कार्यकरता जेलों में ठूस दिये गए तो आप ते कार्यकरता जेलों में ठूस दिये गए आप उसको नेशनल एजन्डा चूंगा रही है करता है इसलिए हम उसको बार बार याद दिलाने की जरुत पड़ती है आप अपने ब्राइट में अपने अफिस्के व आप अपने दाम पे चाहिए लिगा ना पुरे लोगतांत्री जिकारों करना है तो लोगतांत्री अजिकारों का सबसे बाढ़ा हना नूस दिन हुआ जिस इसका श्राप्द दिवस्की नहीं पुछ गड़बर लगता है वोने वो पूरी इध्यास को बखाना कि जाते हैं मैं बोलता हूँ बाबर सबसे बड़ा आप्ति आइजियो जी के हिसाब से इंडिया का दुश्मन है आप लोगों ने उसका श्राप्द दिवस्की नहीं मनाया आप लगार ना बाबर की जेंती तेहिंट है आप मिज्राजी के पास जाएगे एक के मिश्राजी आँगा अपको काफी बक्ता दूगा जो इस तरह से मनाय जा रहा है काला दिवस के तौर पर आज पूरी ब्यूचेपी लगी है, सरकार लगी है, प्रधान मंत्री ने खुद अपने संबोधन इस मसले पर किया, क्या सरकार को अब जो चुना गया है, काम करना चाहिए, मजूदा हालात को समझना चाहिए, या 40 या उससे पहले जो काम करें सरकारों ने क्या उनको लेकर जो है, वो मातब मनाना चाहिए, अमिद विश्राली, देखिए, ये बात सही है कि यदि आपको आगे बढ़ना है तो पुरानी बातों को भूलना चाहिए, बहुत जरूरी है, मगर चुनकी आजाद इतिहास में जब ल इस तरह से देश में आदिदात को आपातकाल लागू किया गया, उसकी चार मुख्या चीजें थी, एक तो उद्विधान सवा और लोग सवा के चुनाम नहीं कराये जा सकते, इंदरा गांधी जब तक चाहें प्रधान मंत्री बनी रह सकती हैं, किसी तरह की अदालत में उनके अधिकार खतम कर दिये गए, मीडिया की आजादी को खतम कर दिया गया, मगर इस आपातकाल को भूनाने का जिम्मा अकेले सिर्फ भारतिय इंता पायटी का है, तो कि उस वक्त के तमाम जो लीडरान थे, वो आज देश के बड़े लीडरों में शुमार किये जाते हैं मसलन नितीश कुमार की बात करें, लालू यादव की बात करें, मुलाइश यादव की बात करें, जेटली जी तो बीजेपी के बड़े नेता हैं, मगर मैं कहना चाहता हूँ, भारतिय इंता पायटी से जनसंग से अलग भी जितने राजनियतिक डलों के लीडर थे, आज कही कोई भी, आज भारतिय इंता पायटी के इसकाला दिवस, मैं भारतिय इंता पायटी के साथ नहीं है, सिर्फ भारतिय इंता पायटी के लोग, लोगों ने आपात काल में जुल्मों सितम जेले हों ऐसा नहीं है, देश के तमाम ऐसे और लाखों लोग हैं, जो जेलों में भारतिय अन्ता पाइटी पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए आपात काल को पिछले करीब दो दशक से बलकि कहा जाए तो अटल जी की सरकार के पहले से भारतिय अन्ता पाइटी को जब भी मौका मिलता है वो सस्ता में होती है तो आपात काल को एक बड़ा वो बना करके सजा एक ऐसी कि हर साल हर वक्त आपको मिलती रहती है। अगर सजा होती तो सजा तो पॉब्लिक ने दे दी थी। पॉब्लिक ने 2017 में सट्था से बेदखल कर दिया। और उसके बाद में दो ध़ाई साल के बाद में वही पॉब्लिक ने इंडरा गांदी जी को सट्था सीन किया। और उसके बाद में 87 तक कोंगरे सट्था में रही। उसके बाद में 91 में फिरा ही। तो अगर देखा जाए तो जन्ता ने तो पहले ही माप कर दिया। और इंद्राजी ने इसके लिए साब साब माभी भी मागी अब आगर देखें तो ऐ गोसित जो आपातकाल आज भाजबपा सासन में है वो हम नहीं कह रहे हैं ये इनके मंतरी इनके विराज वो खुद कह रहे हैं आज राजस्तान के पूरवे मंतरी बहुत बड़े नेता इनक मोग जन्ता की आवाज सुन नहीं रहे हैं आज खिसान मरे जा रहे हैं लेकिन आप उस जो सिधापातकाल इसको आज ये बाझंपाई ये काला दीवस की रूप में मना रहे हैं जब कि इनको शर्मानी चीए आग जो उन्होंने वादे के दे जब जन्ता इंसे वादे पूछने वाली थी तो ये ऐसे दिवस मना के उनकी आख हुमें दूर जोगने का काम करें हैं बिल्कुर रजली जी कॉंगरेस की जो आपात काल की अघोशित इस्तिति कारा अपने लगा रखी है इसमें आपके बढ़े नेता प्रदान मंत्री को इशाना साथ के कहरी प्रैस कॉंफ्रेंस कारा रही कि ब्यूपी को के नेताwn कों ही सबको बंदग बना रखा है पार्टी को ही बंदक बना रखा है दो चार लोगों ने अधरीक वरूस है और किस तरह से हम अपना संगठन चला रहे हैं आज दुनिया का सबसे बड़ा सबसे बड़ा राजनेतिक डल है बात यह जाएगी हुआ में पूरे देश पर भास के जंसापाजी की फरकारे है लगब पूरे देश पर बाते, नहीं रही हैं तब्ग्रीक कर देंदंत्र मति के लिए अ सद्री और में अगर किसी के पास इंद्धादन हो तो किया वहुछ भी काम करेए वो सही है जए किया एक यहीं पहणा है आप बार बार बीजेपी यो बार-बार इस बात और जिनाती है कि हमारे प Candi ने-ने आप जो इनाते हो नणं हमारे पास सबसे जाधे सबसे जाधे MPAP सबसे जाधे राज्यों में हमारी सरकारे है आगे जंटा हम पर विश्वास कर रहे हैं प्रजात तंतर में आप जनता के मन को कैसे भापते हैं कैसे नापते हैं मैं आप से ही पूछना चाहती हूं कि जनता का मन नापना हो जनता के चुने हुए प्रतिन निधी है अगर आप देखिए लेकिन उप चुनाओं में अगर वह को काफी ज्यादा हर का सामना करना पड़ा तो फिर प्रजात तंतर में फिर उसको मान लेंगा निपर जातंतर में केजरी वाल की क्यों नहीं सुन रहे आप यह उसा दस दिन धन्ना देना पड़ रहा है क्यों नहीं मि कॉंग्रेस का कहना कि जो आपको जिम्मेदारियां दी गई है जो आपको जिम्मेदारियां दी गई है लोकसवा चुनाओं में जो आपने वाइदे किये थे उन वाइदों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं जिम्मेदारियां नहीं निभा पा रहे हैं इसलिए इस तरह के लिक तो 75 से लेकर के आज तक प्रतेक वर्स बात्य जंत्ता पादी इसको काला दिवस के रूप में मनाती रही है और यह जो दूसरे समाजवादी और अजने लोग थे जो इन सब चीजों को जेज चुके है लालो कुरसाद यादव ने तो अपनी बेची का नाम तक मीशा रखा था ज याप के तूँना दिवसों के लिए मैं तूअ ने तो बहुल चुके है सब वह उन चीजों को पीछे जोड़ कर रज्टी जयों चीजों को पिछे चोर्ड़ कर वा आगे बढ़ती की बढ़ ने जिलए उनका वह आगे क्यों नहीं बढ़ती अब तो अब्सक्ता बाटी अच्छे या बुरे क्यों आपको क्यों कॉंग्रेस को क्यों तकलीफ हो रही है यदि इमर्जेंसी एक इतिहास का एक काला प्रिश्ट उसकी याद दिलाई जा रही है सब को और हर वर्स दिलाई जाती है कि देखें जनतंत्र का क्या महत्व है और जो हमें अधिकार लोगतंत् है वो उसका कितना महत्व है हमारे जीवन में और क्या यदि इस तरह की शक्तियां यदि शक्ता में आती है आप देखिए जो संजे गांदी जी बिना कुछ होते में भी जिस तरह से उन्होंने पूरे देश में जो नस्वंदी का जिस तरह से करवाई है और जिस तरह से राजनी जी देश की जनता तब जादे आपसे खुश होगी जब आप ये चाने मनाए लेकिन इसके साथ ही आप उनके खाते में 15 लाक रुपए पहुंचा दे देश की जनता तब जादा खुश होगी जब काले धनवालों को जेल में बंद कर दे देश की जनता तब जादा आप से खुश होगी इस अंदोलन से इस काला दिवस मनाने से जब पेट्रॉल और डीजल के दाम आप कम कर दे जब महंगाई को आप कम कर दें जब किसानों को वाजिब दाम आप दिलाएं जब बुन्यादी चीजें हो जब जादे जनता खुश होगी आपके इससे जादा खुश नहीं होगी इसको आप मनाते रहिएगा हर साल मनाईयों कोई मना नहीं कर रहा है यह राजमेटिक पार्टी के नाते और सरकार में होने के बाते बाते जनता पार्टी का नेत्री तो जानता है कि जनता के लिए क्या किया जाना चलिए और सरकार कैसे चलती है यह कॉंग्रेस के सिखाने से या उससे नहीं जानेंगे यह आप इस काल्या ज्याय को ना याज कर यह कॉंग्रेस नहीं निरनाय कर सकती या यह कुछ पार्टी का जो नेफ्रिस्तो है वो जानता है जनता के हिसमें लगातार आज जो भारत का गौरव है पूरी देख दुनिया में बढ़ा है इसके पीछे बाती जनता पार्टी का बढ़ा वार्टी एक तरफ बात होती है कि इ एक तरफ तमाम तरह की योजनाओं की आधुनिक योजनाओं की बात होती है और दूसरी तरफ चार दश्कों पुरानी हम लकीर को पीछते हैं उन नाकामियों को हम मनाते हैं असे देखे आप अपने प्रेक्टिकल लाइफ पे लो मैं बोलता हूं हर महीने में 30 दिन होते हैं असे और हर दिन आप मनाने लगो कि आज मेरे खांडान में 15 साल पहले ये बिला हुआ था तो आज बरड़े है आज किसी का श्रात है आज कुफाजी तो बेटे काई है तो आप काम करोगे काम कब आप करोगे काम करोगे मेरे काने मतलब यह है है वीजेपी को जो पूरे अगर आपको काला दिवस मनाना है जो आपकी आइडियोलोजी के हिसाब से सबसे खराब आदमी है वो बाबर है उसको मनाईए कि अपत्ती ही है ना हर दिन आप कोई ऐसा जो है दिन भूर देते हो और उसको पॉलिटिसाइस करते हो पोलेंटिल माइलेस लेते हो गुजरात की विजाज की बात आप नहीं करते हो मेकिन इंडिया की बात अब आप ने छोड़ दी औरिक इंश्मेंट की बा अब आप नहीं करते हो दाउद को लाने की बात अब आप नहीं करते हो यह सारी बात यह नहीं हो रही है बैम केवल यह मना लेने से हें कि इंडरागांदी ने यह अरे मैं बोलता हूं मैं आप लोग जीत गए बीजेपी जीत गई कॉंग्रेस एकडम से खतम हो गई आपका पूरा हुआ है क्या पांट साल काम करिए फिर जब तुनाव आएगे तो फिर यह सब करिए ना आप काम पे फोकस ना करके डिलीवरी पे फोकस ना करके बस कॉंग्रेस कॉंग्रेस के पीछे आप पड़े हो उदर हमारे पॉलिटिकल पार्टियों देश का दुर्फाग यह है केजरिवाल जी है वो बिजेपी बिजेपी के पिछे पड़े हैं बिजेपी वाले कॉंग्रेस कॉंग्रेस के पिछे पड़े हैं कॉंग्रेस वाले बिजेपी बिजेपी के पिछे पड़े हैं सफर कौन कर रहा है एक कॉमन आत्मी CEM कॉमन मैं जो हमारे PM मोती ने बोला था कि I am a CM, not chief minister, common man, वही common man in some politics में फ़र्स के पूरा का पूरा जो है, एक तब उल्जा हुआ हुआ है, कोई development की बात नहीं, मैं बलता हूँ, make in India की बात आप क्यों नहीं कर रहे हैं फिछले थीन साल से, foreign direct investment की बात क्यों नहीं कर रहे हैं आप लोग? बैंकों का देखिए कितना बुरा हल हो चुका है, कर्द में डूबी भी है, आप लेका थे क्या आर्थिक इस्तिती पर रहे हैं, आप जब आस्टाइल में है, पबन जी जब भी emergency की बात आती है, तो Congress, Congress बड़ा आसहज महसूस करती है, ने ने, आसहज की बात ही नहीं है, जनता ने तीन बार चुना उनको, उसके बाद में Congress ने 91 में चुना, फिर 2004 से लेके, 2012 तक Congress रही या 14 तक रही, तो आप उसको तो भूल जाएए, देखें, जनता जनारदन है, जनता सब देख रही है, जनता बीजेपी के कारियों को भी देख रही है, ये सब ये देखें, आ तो चुनाव आयोक को भी उसकी साख को भी गरा दिया है, CBI की साख को गरा दिया है, चीप जस्टिक को भार आना पड़ा जनता की अदालत के लिए, तो इन्होंने सहमेंदारी सेज़दा उनक्तर कर दिया, आज देखें उन्होंने पत्रकारों को, आज जो पत्रकारी के साम में बोलता है, PM सार से को कुछन कुछता पता लगा दूसरे दिर वो पत्रकार है नी, आप देखें, जितने पत्रकारों के हत्ता हैं, जितने आठी ही अर्टिमिट के हत्ता हैं, इस सासंकाल में हुए, कभी नी हुई, आज देखें, एक गोहत्ता के नाम पे, यह उन्होंने राजनी देख सरंग संदे रखा हैं लोगों को, सबसे जादा एक गोहत्ता हों के उपर, इनोंने जारा किस्ताम किया हुए, अगोशित अमर्जंसी तो इस वक्त लगी है, जो सविधानिक संस्था हैं, उनको कमजोर किया जा रहा है, लेकिन वीजेपी इनकी अमर्जंसी को याद दिलाती है कि आपने देश को उस वक्त कहां पर जोग दिया था, वक्ते छोटे से ब्रेक का जल लाजर होते हैं, मने नहीं मर्जंसाथ, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप दिख रहे हमारा खास का अरकरम, आज का मुद्धा, आज बात कर रहे हैं कि आज ही के दिन पूर्व प्रधान मंत्री इंद्रा गांदी ने इमर्जंसी लगाई थी, बीजेपी इसको काले दिन के तौर पर आज मना रही है, बीजेपी का कहना है कि बादा नुकसान हुआ था, उस वक्त देश को विपक्ष के नेताओं को जेलों के अंदर फूस दिया है, एक बाद फिर से आपका सभी का बाद स्वागत है, रजनी जी, पत्रकारों का कहना है, जो पैनल में बैठे हूं, सभी यही शक्सियत का कहना है कि आप जो मनाएं, सो मनाएं, लेकिन आपने जो वाइदे किये, उसको भी निभाएं पूरा बिजली पूरे देश में नहीं पहुंच पाई थी, आज हंडेट परसेंट बिजली पूरे देश में नहीं पहुंच पाई थी, आज हंडेट परसेंट बिजली पूरे देश में पहुंच पाई थी, आज हंडेट परसेंट बिजली पूरे देश में पहुंच पाई प्रदान मंत्री 22 तक के रहे ही इनों नहीं पहुचा दी, पढ़ते है गाहों तक बिजली पहुचा दी अनिया, अमिज जी बैठे हैं हमारे साथ, वरिश्ट पत्रकार हों का कहना कि प्रदान मंत्री नरेंदर नरेंदर मोदी जी कह रहा है कि 2022 तक हम पूरे देश में पहुच कई विखली नहीं पूछ गहीं हावाज का नाम दिना दीजे पूरे अंग्रेट पर्सेंट गाव में बिज्ली पहुच गई है जिस गाओं का नाम मोदी जी नहीं मं कि बात माegen Ken石 बात में हातरस के उसी आप में नहीं पोची जिस जाय की ये मांगों जाएगी ये मानता हूं उसके लिए क्लम बिण उसरेकरों भी आपको चार साल वाप कहिए गा काम कर रहा है इस दिशा में लेकिन अगर अगर आप यह दिखा दो है कि हो गया तो कैसे हो गया वह नहीं है ना आपके यह कर रहा है उस दिशा में काम अभी अपने को अप्डेट कर लिजे बिजली 100 पर सेंट गाओं में पहुंच गई है एज रिजल्य मंत्री स法 कर लीजिए गार हजार फिर और अब्डेट कर लीजिए और फिर हर गर्ण कोसे जितने कौन से हैं यह पोर नंगे यह इपना दीजिये गाउपोग मोचा फिर फिर घर में पूंचेजी फिर फिर गर्म पूंचेजी अ शुक्रैक्ट इंसक्षा को हलका पूरे और प्रत्य छेत्र में एक एक का नाम क्योंनों हर जगे जो वेलफियर स्केट के जितने काम है जिस तरह के अभूत्पूरों काम बाती जनता पार्टी की सज्जी सिस्पीड से हमारी सड़कें बन रही है जिस प्रसाद से रोजगार पर चलिए ठीक है जड़ता सब कु आज की तारीखों को गिनार है वो बात ठीक है लेकिन कॉंग्रिस ने उस वक्त जो किया उस वक्त की प्रधान मंतरी ने जो किया वास्तब में वो काफी ज्यादा गलत था देश इसको भूलेगा नहीं कभी आसे मैं आपको एक चीज बोलता हूं मैं इसी कॉंसिट्यूशन की बात करता हूं जिस कॉंसिट्यूशन की बात सारे ने तालोग करते हैं हमारे संभिधान में ये कही लिखा हुआ है क्या कि एक बार जिसको सजा मिल गई उसको आप हर साल याद करके बार बार पोट उसको स पर उसनी खजय का पर दिए इन देख को करोने लोगों के मुझे का बना दिया क्या रही है क्या ये कॉमरेस के साथ नहीं हूं इसलिए आपको तकलीब है आति गुलाहों को यहाच दाए जा रही है तो आपको तकलीब है लापने पैले में बीजेपी का इस वक्त अपने ओफिस में काम नहीं कर रहा है वर कारा दीवस मना रहा हुं आप लगातार इतने बड़्टों को मुसल्मानों को ड़ाते रहे हैं यह पार्टी अपरादियों की पार्टी है और आपके अपराद हम लगाता किनाते रहेंगे मेंडेक प्रक्राद है ऐसे भारत का निर्मान थोड़ी होगा इनगे अपांध को लेकिता हर्टी को लेगें पांधी अधी साल में परांटि प्रक्रश्ण पर्रक्रश्ण है नियुक्त अब करें तक्लिभ हैं यह तबदाइब ने वह दोर्ड़ी नियुक्त आप लिए कि क्या रजनी जी इससे भरपाई हो जागी सवाल यह है इससे भरपाई नहीं जनता ने उनको सबस्थ दे दिया जनता ने उनको सजा दे दिन वह दो जाए रजनी जी जिए ने के मिश्वाई है आपने बाबर्दा है जिस दिन वह आजा बना एक पारणी के अडियो लोगी आप भूत पो आप लूख दिए आप यह तो आप भूर जाएगे आप तो मनाना आप प्रतिकात्र तरीके से मना ने जे आप उसको ऐसे मत मनाएगे कि पंत्रेजिका ने एक मिश्वाई वक्त ने आप भी अगर चाहें कि आप दो सदा ने दी आप उसी को गिनाते रहे जनता सदा देने वाली ए जनता फैसला करने वाली आपको जिम्मेदारी दी एप को जिम्मेदारियों को निभाईए और ज़ो पन से घलत गाम नगा उस्ट सबक लीजिए और कंट्वेस यहीं कि आमिजी कुछ बात कह रहे था आमिजी रखी बात अपात गाल एक बहुत अच्छा जीने के अधिकार चीन दिये गए सवर्तंत्रता का अधिकार चीन लिया पर पाबंदी ये सब बहुत अच्छे कदम नहीं थे बहुत खराब कदम थे लोग चन्तर में इसा नहीं होना ज़िए अगर क्या अब जब हम चीन सदी में फिरवेश कर गए हैं डिजी तर्इंडिया की मिंद गिसन ने इंडिया की इसकी अर्टो कई बीज्वर्मान की बात कर रहे हैं आग सभरौाड की बात कर रहे आ अब यह आपातकाल आता है आपातकाल या शोर्रय दिवस इसके माइने इसकी परीबाशा विभिन पार्टियां अपने अपने तरीके से मना सकती है कहने का सेंस सिर्थ यह है कि जो आम आदमी है जिसकी सुबह शुरू होती है पेट के आंकले फिट करने को लेकर के रात हो जाती है दो जून की रोटी का जुवार करने में उसके लिए रोजगार बड़ा मुद्दा है शिक्षा बड़ा मुद्दा है बच्चों के परवरिश उसके लिए बड़ा मुद्दा है उसके लिए दाल लोटी दूद का मुद्दा बड़ा है जो पड़ा लिखा 500 एक ने हो जाय हो कि दोगुन एक जी जो हो बत ऑर दोनकों करन being a Ram जो मतलुने हिए उनको नहीं को मतलब कि उनको शुवधाएं भाण ओना जाहिए अब आमगों早से मसाय जह भूलना चाहता है है पार्टियां खेल रही है कि आप काम दाम चोड के जनता की तंखा लेते रहो एश करते रहो वीज दिन आप धर्मा दो प्जेपी को क्या इसलिए मेंडेट मिला है कि हर महीने चार-चाह आप ऐसे मुद्दे उखार लो उठा लो उठा लो उसके लिए करते रहे वर्किंग बताईए कि धर्ना प्रदर्शन से विरोध करने से देश का भला कैसे होगा बिजय दिवस, सोड़े दिवस, बहुत जादा जाना बालता, लेकिन आनित्य जैसे व्यक्ति यह कहते हैं कि आप इतिहास के प्रिष्टों को क्यों याद कर रहे हैं, देखें इतिहास इतले होता है कि उससे सबक लिया जाए, लेकिन बाकी इतिहास से भी लिजिए, जो राज दल जो है, वो अपने हिसाब से जो है, वो सबक लेते हैं, वोटमेग की राजनीती यहाँ पर, वोटमेग के राजनीति हैं, जो आज बिजय पी आज के दिन को काले दिवस के तोर पर मना रही है झाल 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 झाल